गुड मॉर्निंग, नमस्कार, जय हिंद। मैं HARENDRA CHOUDHRY आज आप सबके लिए ExamShala के प्लेटफॉर्म पर लेकर आया हूं syllogs का बहुत ही जबरदस्त CAN NEVER का कॉन्सेप्ट। देखिए CAN NEVER होता क्या है, लोगों को लगता है CAN NEVER मतलब पॉसिबिलिटी केस है, कैन लिखा है, नहीं। Can never is a definite case, means ये एक ऐसा केस है जिसके अंदर चीजें हंड्रेड परसेंट ट्रू होनी चाहिए, ठीक है। इसकी एक Short Trick है। Short Trick क्या है? सिंपल सी Short Trick है। अगर आपको कभी भी CAN NEVER को करना है तो CAN NEVER के कंक्लूजन को आप सम नॉट में चेंज मार दीजिए। अगर आपका सम नॉट का सही तो CAN NEVER सही, सम नॉट गलत तो CAN NEVER गलत। जैसे कि आपको मैं क्वेश्चन दिखाता हूं, आपको सामने क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, some apple are mango, no mango are papaya, some apple can never be papaya, और यहां पर भी CAN NEVER. आगे मैंने आपको डायग्राम ड्रॉ करके दिया है। डायग्राम में आप देखेंगे कि some apple are mango, apple का कुछ भाग मैंगो है, नो मैंगो आर पपाया। तो यहां से मैं एक चीज पता चल रही है, वो चीज ये है कि जो आपका ये वाला पोर्शन आप देख रहे हैं, ये वाला पोर्शन, ये पोर्शन एप्पल का जो मैंगो के घर में आ रहा है वो कभी भी पपाया होगा नहीं। तो आपके पास क्वेश्चन जो था वो ये लिखा हुआ था कि some apple can never be papaya, तो हम इसे सम नॉट में चेंज करेंगे। सम नॉट में जब चेंज करेंगे तो ये बनेगा आपका some apple are not papaya. Apple का कुछ भाग क्या नहीं है, पपाया नहीं है। देखिए जाकर डायग्राम पर, डायग्राम पर आप देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट एप्पल का ये भाग कभी भी पपाया होगा नहीं, मतलब वो सही है। अगर वो सही है तो इसका मतलब सीधी सी बात है CAN NEVER भी क्या है, सही। लेकिन दूसरा देखो, some papaya can never be apple, means इस बार उसने उल्टा पूछा कि पपाया का जो कुछ भाग है वो कभी भी क्या नहीं होगा, एप्पल। ये है सम नॉट का डायग्राम सर। सम नॉट का रिलेशन है किसका, किसके साथ, एप्पल का पपाया के साथ। और सम नॉट जो होता है वो होता है सिंगल साइड रिलेशन, एक तरफा, कि इधर से तो कह सकते हैं लेकिन उल्टा पूछोगे तो सब कुछ डाउट होगा। और डाउट किसमें सही होता है, पॉसिबिलिटी में, जबकि can never is not a possibility, इसलिए ये हो जाएगा रॉन्ग। तो आपका आंसर आएगा ओनली फर्स्ट फॉलो। ये आपके सामने जो मैंने आपको बताया अभी CAN NEVER का कॉन्सेप्ट था, बहुत जबरदस्त कॉन्सेप्ट होता है। तो एक बार आप इसे थोड़ा ध्यान से देखिएगा, है ना। लास्ट में फिर से मैं आपके लिए एक syllogs का और अच्छा कोई ना कोई कॉन्सेप्ट लेकर आऊंगा, जैसे ओनली एफ या कुछ भी। फिलहाल आज के लिए इतना ही। ExamShala के यूट्यूब चैनल पर आप जुड़े रहें मेरे साथ। मैं आप सबका दोस्त HARENDRA CHOUDHRY इसी के साथ आप सबसे विदा लेता हूं। धन्यवाद।